वनडे विश्व कप 2023 की मेजबानी पर मचा हंगामा, खतरा बना आईसीसी का पैमाना। कौन है जो रच रहा है साजिश? बीसीसीआई के आगे नहीं कर पाएगा खुद को साबित। पीसीबी हो या कोई और बोर्ड, नहीं चल पाएगा बीसीसीआई पर ज़ोर। मेजबानी के पीछे की क्या है असली कहानी, सुनिए हमारी जबानी। वनडे विश्व कप 2023 की मेजबानी भारत को करनी है। यह पहला मौका है कि भारत अकेले विश्व कप 2023 जैसे बड़े टूर्नामेंट की मेजबानी करने जा रहा है। इससे पहले भी भारत मेजबानी का दायित्व निभा चुका है, लेकिन ये मेजबानी बांग्लादेश और श्रीलंका के साथ संयुक्त रूप से थी। पहली बार भारत को अकेले वनडे विश्व कप की मेजबानी का जिम्मा आईसीसी की तरफ़ से सौंपा गया है। ये बात लगातार पड़ोसी मुल्क के क्रिकेट बोर्ड पीसीबी को तकलीफ़ पहुँचा रही है। वो आए दिन नए नए बयान देकर आईसीसी को उकसाने का काम कर रहा है। इस बीच एक बड़ी खबर सामने आई है, वो ये कि भारत से वनडे विश्व कप की मेजबानी वापस ली जा सकती है। ये बात कुछ हद तक सच है, लेकिन इतनी गंभीर नहीं जितनी गंभीरता से पेश की जा रही है। दरअसल ये एक बहुत छोटा सा मामला है, जिसे बीसीसीआई और केंद्र की सरकार को मिलकर तय करना है। उम्मीद है कि ये मामला जल्द सुलझ जाएगा। इसमें मेजबानी जाने जैसा कुछ नहीं होने वाला है। बहुत होगा तो बीसीसीआई को कुछ नुकसान उठाना पड़ सकता है। आइए जानते हैं पूरे मामले की हकीकत क्या है। बात शुरू की जाए इससे पहले हमें आपको वर्ष 2016 के टी विश्व कप में ले जाना पड़ेगा। भारत ने टी विश्व कप 2016 की मेजबानी की थी। इस दौरान आईसीसी और बीसीसीआई में टैक्स को लेकर कुछ विवाद हो गया था। आईसीसी चाहता था कि नियमों के अनुरूप उसको टैक्स के 190 करोड़ रुपए मिल जाए, लेकिन उस समय ऐसा नहीं हो पाया। बाद में आईसीसी ने बीसीसीआई के एनुअल शेयर से यह धनराशि ले ली थी। इसी तरह का मामला फिर सामने आया है। पिछली बार की बातें फिर न दोहराई जाए, इसके लिए आईसीसी ने पहले से यह बात स्पष्ट करने के साथ चेतावनी भी दी है। बता दें कि इस बार आईसीसी ने टैक्स की धनराशि बढ़ाकर लगभग 22 प्रतिशत के आसपास कर दिया है, जिसकी कुल धनराशि लगभग 900 करोड़ रुपए के आसपास आंकी जा रही है। इसी टैक्स को लेकर आईसीसी और बीसीसीआई अपने अपने को दुरुस्त करने में लगे हैं। आईसीसी की पॉलिसी की माने तो आईसीसी अगर किसी भी देश को इवेंट की मेजबानी देती है तो उस देश को अपनी सरकार से बातचीत के बाद टैक्स में छूट की व्यवस्था करानी पड़ती है। हालाँकि पिछली बार बीसीसीआई छूट दिलाने में नाकाम रही, क्योंकि केंद्र सरकार ऐसे इवेंट में कोई छूट नहीं देती है। अब अगर बीसीसीआई को वनडे वर्ल्ड कप की मेजबानी करनी है तो उसे आईसीसी को शेयर देने होंगे। बीसीसीआई को करीब 900 करोड़ रुपए के शेयर देने पड़ सकते हैं। दूसरा रास्ता यह भी है कि बीसीसीआई के अध्यक्ष रोजर बिन्नी और सचिव जय शाह सरकार से मिलकर टैक्स को माफ़ करा सकते हैं। इससे बीसीसीआई और आईसीसी दोनों की परेशानी खत्म हो जाएगी। जैसा कि मीडिया रिपोर्ट में बताया जा रहा है कि जल्द ही बीसीसीआई अध्यक्ष और सचिव इस पर फैसला लेंगे। उम्मीद है कि वो केंद्र सरकार से टैक्स माफ़ कराने में सफल हो जाएँगे।